Hello guys, कैसे हो आप सब। तो आज के हम इस video में गुणनखंड निकालना आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि गुणनखंड कैसे निकाला जाता है। प्रॉपर हम इस video में सिखलाने वाले हैं, इसलिए इस video को ध्यानपूर्वक पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए ध्यान दीजिएगा। तो देखिए हम एक, एक सवाल लिए हुए हैं, जो सवाल क्या कर रहा है, दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस तीन का गुणनखंड निकाले। तो चलिए हम इसका गुणनखंड निकालते हैं और निकालते हुए आप लोगों को सिखलाते हैं कि गुणनखंड कैसे निकाला जाता है। तो ध्यानपूर्वक ही देखिएगा। तो चलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या किया जाता है, देखिए इस एक्स स्क्वायर का गुणांक मतलब एक्स स्क्वायर के जो गुणा में रहता है उससे और अंतिम पद में गुणा किया जाता है। तो अंतिम पद यानी कि लास्ट वाला पद यहाँ पर देखिए तीन है और देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक मतलब एक्स स्क्वायर के गुणा में क्या है, दो है, तो इस दो से इस तीन में गुणा किया जाता है। तो चलिए इस तीन से हम दो में गुणा कर रहे हैं। चलिए तो सबसे पहले स्टेप में क्या किया जाएगा, एक्स स्क्वायर का गुणांक मतलब इस दो से और इस अंतिम पद यानी कि तीन से गुणा किया जाएगा। तो दो से जब तीन में गुणा होगा तो क्या होगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दो में जब तीन से हम गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो तीन छः। अब देखिए मेन कॉन्सेप्ट यहीं पर है, यदि आप यह समझ गए ना तो गुणनखंड तो मात्र आप सेकेंडों में बना सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा जो हम यहाँ पर कर रहे हैं। अब देखिए अब क्या करना होता है, इस छः को ऐसे दो भागों में मतलब ऐसा दो भाग लिखना होता है, मतलब छः को, छः को ऐसे दो भागों में बांटना होता है कि गुणा करने पर यह छः ही आए, लेकिन उन दोनों भागों को जोड़ने या घटाने पर यह सात आना चाहिए, मतलब x का गुणांक आना चाहिए। मतलब देखिए यहाँ पर जो x का गुणा में है ना यह आना चाहिए, मतलब यह सात आना चाहिए। तो चलिए देखिए आप तो सोच रहे होंगे कि देखिए दो गुणे तीन भी तो हम लिख सकते हैं, छः तो आ जा रहा है, लेकिन यह भी देखिए कि देखिए दो में जब तीन को जोड़ रहे हैं या दो में जब तीन को घटा रहे हैं, मतलब किसी को अदल बदल कर घटा जोड़ सकते हैं, तो क्या सात आ रहा है। तो देखिए दो में जब तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच, सात नहीं आ रहा है। दो में से तीन घटाइएगा तो कितना हो जा रहा है, माइनस एक, और तीन में दो घटाइएगा तो वन हो जा रहा है, मतलब यह नहीं होगा। तो अब हम दूसरा कुछ सोचने की कोशिश करें कि दूसरा कोई ऐसा है छः का दो भाग कि जोड़ने या घटाने पर यह सात आ जाए, मतलब एक्स का गुणांक। तो चलिए तो हम सोच रहे हैं कि छः गुणे एक मतलब छः गुणे वन होता है, मतलब छः गुणे वन कितना होता है, छः होता है। यह तो अभी मिल गया। अब हम देखेंगे कि छः में जब एक को जोड़ेंगे तो घटाएंगे तो सात होगा, मतलब क्या करेंगे तो सात होगा। तो चलिए यानी कि हम देखिए छः में एक को जोड़ रहे हैं तो कितना हो जा रहा है, यहाँ पर सात हो जा रहा है। अब देखिए मतलब छः में एक जोड़ेंगे तो सात आ जा रहा है, मतलब देखिए यहाँ सात लाना था, मतलब ये आ गया। अब देखेंगे नहीं कि घटाने पर, मतलब घटाने पर क्या होगा, क्योंकि हमारा मिल गया है, यह जो है ना यह मिल गया है।
घटाने पर तो होगा ही नहीं, क्योंकि छः में ले घटाएंगे तो पाँच हो जाएगा, तो यह होगा और यह होगा, मतलब मेन कॉन्सेप्ट यही हम लोगों का है। यह करना यदि आप लोगों का आ जाए ना तो आप समझिएगा कि आप गुणनखंड करने में पूरा माहिर हो गए। यही दो मेन कॉन्सेप्ट है। अब चलिए पहले स्टेप में क्या बताएं, इस एक्स स्क्वायर का गुणांक मतलब एक्स स्क्वायर का जो गुणा में रहता है उससे अंतिम पद में गुणा किया जाता है। तो गुणा कर दिए तो कितना है, छः आया। और छः के ऐसे दो भागों में लिखना होता है कि जोड़ने या घटाने पर यह एक्स का गुणांक मतलब एक्स का जो गुणा में रहता है, मतलब एक्स के जो गुणा में है वह आना चाहिए। तो देखिए छः गुणे एक कर दिए तो छः तो आ जा रहा है। अब देखिए छः में जब एक को जोड़ देना तो सात आ जा रहा है, मतलब यही मिल गया हम लोगों को। तो अब चलिए इसको बतलाते हैं कि इसे किस तरह से आप बनाएंगे। मेन कॉन्सेप्ट यही है। यह करना यदि आप लोगों को आ जाना तो गुणनखंड तो मात्र सेकंडों में निकाल सकते हैं, और आप समझिए कि आप माहिर हो गए हैं गुणनखंड निकालने में, यह यदि आप लोगों को करना आ जाए तो। अब चलिए अब चलिए देखिए अब क्या करेंगे हम, इस दो एक्स स्क्वायर को इसी तरह से अभी लिख देंगे, मतलब इसको इसी तरह से रहने देंगे दो एक्स स्क्वायर। अब देखिए अब यहाँ पर प्लस है तो प्लस का चिन्ह देते हैं। अब यहाँ पर सात एक्स है ना, तो अब सात एक्स नहीं लिखेंगे। अब देखिए इस सात को हम क्या लिख सकते हैं, छः प्लस वन, मतलब इसको दो तो मतलब सात को दो तोड़ में इस तरह से कर कर हम लिख देंगे, क्योंकि फिर सात ही ना आएगा। तो अब हम लिखेंगे इस सात एक्स को छः प्लस वन और बाहर में एक्स लगा देंगे, क्योंकि छः प्लस वन सात हो जाएगा और एक्स होगा, यानी सात एक्स। देखिए सात एक्स ना है तो इसको कुछ इस ढंग से हम लिख देंगे, और यहाँ पर प्लस तीन है तो प्लस तीन को भी हम लिख देंगे। अब चलिए अब आगे ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब देखिए अब हम क्या करेंगे, अब आगे हम इस कोष्ठ को हटाएंगे, तो इसको तो अभी इसी तरह से रहने देंगे, तो यह दो एक्स स्क्वायर को अभी इसी तरह से रहने देंगे। अब चलिए यहाँ पर प्लस का चिन्ह है, प्लस देते हैं। अब इस छोटा कोष्ठ को हटाते हैं, तो हटाएंगे तो एक्स से एक बार गुणा होगा छः में और एक्स से एक बार गुणा होगा एक में, तो एक्स से जब छः में गुणा होगा तो क्या होगा, छः एक्स, तो छः एक्स को यहाँ पर लिख देते हैं। अब चलिए प्लस है तो प्लस देते हैं। अब एक्स से एक बार गुणा होगा एक में तो क्या होगा, एक्स होगा, क्योंकि एक ले गुणा होगा तो कोई परिवर्तन नहीं होती, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक्स। अब चलिए प्लस तीन है तो प्लस तीन लिखते हैं। अब चलिए अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ सर यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, इसमें और इसमें से देखेंगे कि क्या कॉमन है, मतलब इन दोनों में क्या मिल रहा है। तो देखिए इसमें भी एक्स है और इसमें भी एक्स है, तो अब देखेंगे कि कौ गो एक्स मिल रहा है, तो इसमें दो गो एक्स है और इसमें एक गो एक्स है, तो एक ही एक्स मिल रहा है, मतलब एक गो एक्स कॉमन होगा। और देखेंगे कि और कुछ कॉमन है, तो देखेंगे इसमें तो दो है और देखेंगे इसमें दो है कि नहीं है। यहाँ पर छः है यानी दो है, क्यों, क्योंकि छः को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणे तीन, यह दो है ना, यानी दो एक्स इसमें से और इसमें से कॉमन कर लेंगे। तो दो एक्स को हम यहाँ पर कॉमन कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक दो था और दो एक्स था, तो एक दो निकालिए और एक एक्स निकालिए, तो अंदर में एक एक्स बच जाएगा।
देखिए यदि आप लोगों को कॉमन लेने में थोड़ा भी दिक्कत होता होगा, थोड़ा भी, तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम उस पर प्रॉपर एक अलग से वीडियो बना देंगे। चलिए ध्यान दीजिएगा। देखिए इसमें से जब दो एक्स निकल गए यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ तीन बचेगा। यहाँ पर प्लस है तो प्लस देते हैं, क्या बचेगा, तीन बचेगा। क्योंकि देखिए इस छः में, मतलब यह जो छः है तो छः में ले देखिए, मतलब छः में ले तो दो तो निकाल लिए और यह एक्स भी निकाल लिए, मतलब दो एक्स निकालिए, तो यहाँ पर सिर्फ यह तीन ही ना बच जाएगा। अब चलिए, अब यहाँ पर प्लस है तो प्लस देते हैं। जिस तरह से इसमें इसमें कॉमन देखे उस तरह से अब देखेंगे कि इसमें इसमें क्या कॉमन है, तो इन दोनों में तो कुछ नहीं मिल रहा है, मतलब इन दोनों में कुछ ऐसा दिख ही नहीं रहा है जो दोनों में हो। तो कुछ नहीं जब कॉमन आपको दिखे तो एक कॉमन होता है, क्योंकि एक से गुणा करने पर कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे, इसमें से और इसमें से एक को कॉमन कर लेंगे। अब चलिए, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स और यहाँ पर प्लस है तो प्लस देते हैं और यहाँ पर तीन हो जाएगा। यदि आप लोगों को यहाँ पर नहीं समझ में आया तो क्या कीजिएगा, यहाँ पर जो मान आया रहता है ना उसको यहाँ पर लिख दीजिएगा और यहाँ पर सोच लीजिएगा कि किससे हम गुणा करें कि इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन मेन कॉन्सेप्ट जो होता है ना यही होता है, जो हम यहाँ पर कॉमन निकाल कर बतला रहे हैं यही होता है। यह यदि आप लोगों को आएगा ना तो कैसा भी गुणनखंड आप लोग मात्र धुआँ कर सकते हैं, बना सकते हैं, कोई भी आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अब चलिए, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्स प्लस तीन, एक्स प्लस तीन को ही कॉमन कर लेंगे। तो यहाँ पर एक्स प्लस तीन को कॉमन कर रहे हैं, देखिए देखिए कॉमन कर लेंगे तो इन दोनों जगह से निकलेगा, यहाँ पर एक जगह आ जाएगा, इन दोनों जगह से निकलेगा और यहाँ पर एक जगह पर, एक जगह पर आ जाएगा। क्या, एक्स प्लस तीन। तो यहाँ पर क्या था, दो एक्स गुणे एक्स प्लस तीन, तो एक्स प्लस तीन तो यहाँ पर आ गया, तो यहाँ पर क्या बचा, दो एक्स, दो एक्स, यहाँ पर प्लस है तो प्लस देते हैं। अब चलिए देखिए यहाँ यह तो एक्स प्लस तीन तो यहाँ पर निकल गया, तो यहाँ पर क्या बचेगा, वन, यही वन बचेगा यहाँ पर, यह वन, यहाँ पर वन बचेगा। तो यही हम लोग का फाइनल गुणनखंड यही आएगा, यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। यानी जब आप लोग दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस तीन का गुणनखंड यदि आप लोग निकालेंगे तो यही आएगा एक्स प्लस तीन इंटू दो एक्स प्लस वन। तो इस तरह से गुणनखंड बहुत ही आसानी से आप लोग बना सकते हैं। तो आई होप इस वीडियो में पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस new math study चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन घंटी को प्रेस भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पर दो सवाल आप लोगों के लिए उपलब्ध कराते हैं, जो आप लोग बनाकर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि इसका आंसर कितना होगा, मतलब इसका गुणनखंड क्या आता है, इसका कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, सवाल स्क्रीन पर आ चुका है, चाहे तो आप लोग इसको स्क्रीनशॉट भी ले ले सकते हैं।